जब इतने सारे कार्यक्षेत्र की बात हो रही है, बड़ा विस्तृत है, आपको लगेगा इसके लिए तो इतना पैसा लगता होगा, ये सब पैसा आता कहाँ से? तो पहली बात स्पष्ट कर दें कि इसमें से बहुत से कार्यों के लिए जो आप यहाँ देख रहे हैं, इसमें से बहुत से कार्यों के लिए शासन से अनुदान आता है, एक फंड आता है, उसका उपयोग करना और इसके अलावा कुछ अपने ही स्रोतों से कुछ कराधान के माध्यम से इकट्ठा करना, ये उनकी वित्तीय व्यवस्था का अंग है। इसके साथ ही आप पाएँगे कि इतने जो हमने बताए हैं कार्य, जिम्मेदारियाँ, इनमें अधिकतर जिम्मेदारियाँ मॉनिटरिंग स्तर की हैं, अर्थात खुद को कुछ नहीं करना है, केवल आपको सुपरवाइज करना है, देखना है, ओवरसी करना। उदाहरण के लिए पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, लोक वितरण व्यवस्था। ये लोक वितरण व्यवस्था में आपको चावल खरीद के लोगों में बांटना नहीं है, बस ये सुनिश्चित करना है कि चावल आ रहा है कि नहीं, राशन का सामान शासन से मिला कि नहीं, जो राशन की दुकान चलाने वाला दुकानदार है वह कहीं इन सामान के साथ कुछ हेरा फेरी तो नहीं कर रहा है, उचित दर पर और उचित मात्रा में लोगों को सामान दिया जा रहा है कि नहीं। तो ऐसे बहुत से इसमें से हेड्स आप पाएँगे जिसमें खर्च की जरूरत नहीं है, मॉनिटरिंग की जरूरत है, सरकार पर दबाव बनाने की जरूरत है, जिला प्रशासन पर दबाव बनाने की जरूरत है, आदि आदि। तो अगला बिंदु, फिर भी कुछ न कुछ तो वित्तीय व्यवस्था की जरूरत होती है, तो हम अगले बिंदु पर चलें, वित्तीय व्यवस्था। राज्य विधानमंडल जो होता है वो कानून बनाकर पंचायतों को उचित कर लगाने का, उन्हें वसूलने का, प्राप्त करने का अधिकार देता है। तो ग्राम पंचायत किसके तहत अपने गाँव में कर लगाती है? राज्य विधानमंडल द्वारा बनाए गए कानून के तहत। यदि राज्य विधानमंडल ने कुछ ऐसे कानून पारित किए हैं जिसमें उसने ग्राम पंचायतों को कुछ अधिकार दिए हैं किसी मुद्दे पर कर लगाने के, तो ग्राम पंचायत उस करों को लगाने के लिए स्वतंत्र है। तो पहला स्रोत राज्य विधानमंडल के बने हुए कानून के माध्यम से कर। पंचायतों की जो वित्तीय व्यवस्था है ये ठीक ठाक चल रही है कि नहीं? अब पैसा तो आ रहा है कर के माध्यम से, पैसा आ रहा है सरकार से अनुदान के माध्यम से, पैसा आ रहा है सरकार के प्रयास से कुछ अन्य स्रोतों के द्वारा। जैसे कुछ बड़ी बड़ी संस्थाएँ हैं, एक आप पढ़े होंगे सी एस आर, अंग्रेजी में है कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसके तहत केंद्रीय सरकार ने ये आवश्यक कर दिया है कि जो बड़े-बड़े कॉरपोरेट कंपनियाँ हैं वे अपनी आय का, अपने लाभ का एक हिस्सा समाज के निम्न तबके के लोगों पर लगाएँ, ये आवश्यक कर दिया गया है।
क्योंकि सरकार का मानना है कि ये कॉरपोरेट जो हैं, ये समाज के इस निम्न वर्ग के बल पर ही तो काफ़ी कुछ कमा रहे हैं, उनकी मेहनत के बल पर। तो ये उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि कुछ पैसा इन पर लगाया जाए। अब ये जो सीएसआर से आया हुआ जो फंड है, इसका एक हिस्सा गाँव में यदि जिला कलेक्टर चाहे, शासन चाहे तो दे सकती है। वहाँ पे पार्क बनाने के लिए, गार्डन बनाने के लिए, वहाँ पे अस्पताल की व्यवस्था को सुधारने के लिए, स्कूलों के लिए। इसके अलावा रोटरी क्लब है, लायंस क्लब हैं और अन्य बहुत सी ऐसी स्वयंसेवी संस्थाएँ हैं जो हमेशा तत्पर रहती हैं नीचे के स्तर पर आ, विकास के लिए कुछ करने के लिए। और यदि ग्राम पंचायत सजग है, सचेत है, तो इन क्लबों के, इन संस्थाओं के माध्यम से वो अपना विकास कर सकती हैं। गाँव में उचित व्यवस्था कराने का अनुरोध कर सकती हैं, प्रावधान कर सकती हैं। तो वित्तीय व्यवस्था में जब ये सब बातें हैं तो निश्चित रूप से ये प्रावधान भी होगा कि उचित तरीके से आय का वितरण हो रहा है या नहीं। वित्तीय व्यवस्था के संबंध में जाँच करने के लिए हर पांचवें वर्ष वित्तीय आयोग का गठन होता है, जो राज्यपाल को अपनी रिपोर्ट देता है। किनके वित्तीय व्यवस्था की जाँच करने के लिए? पंचायतों की वित्तीय व्यवस्था के संबंध में जाँच करने के लिए हर पांचवें वर्ष में वित्तीय आयोग जो है, फाइनेंस कमीशन, ये अपने तरीके से जाँच करता है और अपना अनुशंसा, अपना अनुमोदन, अपना प्रतिवेदन उस राज्य के राज्यपाल को देता है जहाँ पे उसने सब जाँच की है। क्योंकि गाँव सरकारी तंत्र से काफी दूर स्थित हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि गाँव में वित्तीय प्रावधानों का दुरुपयोग हो, पंच या चुने हुए प्रतिनिधि कुछ गलत कार्यों में लिप्त ना हो। तो इसके लिए जहाँ जाँच आयोग की व्यवस्था है, वित्तीय आयोग की व्यवस्था है और रेगुलर जाँच की व्यवस्था, वहीं राज्यों में बनाए गए पंचायत अधिनियम, उसके माध्यम से सरकार जो है वो पंचायतों पर नियंत्रण रखती है। पंचायतों के द्वारा किसी तरह की गड़बड़ी ना हो, इसे रोक सुनिश्चित करने के लिए समय समय पर राज्य सरकार, विधानमंडल या राज्य सरकार कानून बनाती रहती है, पंचायत अधिनियम बनाती रहती है, पंचायत संबंधी कानून बनाती रहती है। और इसके पीछे मकसद क्या है? पंचायतों की, पंचायतों पर उचित नियंत्रण।
जिलाधीश जो होते हैं वो ग्राम पंचायत के निरीक्षण और भंग करने का अधिकार रखते हैं, कलेक्टर। यदि उन्हें लगता है कि उनके मातहत आने वाले किसी गाँव में कुछ हेराफेरी की गई है और ये साबित हो जाता है तो वहाँ की पंचायत को भंग किया जा सकता। यदि उन्हें मालूम होता है कि चुनावी व्यवस्था में कुछ गड़बड़ियाँ पाई गई हैं इन पंचों के चुनाव में तो राज्य तो जिलाधीश या कलेक्टर उस पंचायत को भंग कर सकता है। तो जिलाधीश को ग्राम पंचायतों का निरीक्षण करना, उनके कार्यालयों के दस्तावेजों का अध्ययन करना, अध्ययन करवाना और उचित लगने पर उन्हें भंग करने की भी अनुशंसा, भंग करने का अधिकार कलेक्टर को है। तो इस प्रकार ग्राम पंचायत की पूरी तरह से स्वतंत्रता नहीं है, कुछ बंधन भी है। एक सीमा के तहत उसे काम करना होता है, एक दायरे के अंतर्गत। राज्यों के द्वारा बनाए गए कानून और कलेक्टर, ये दो संस्थाएँ उसके ऊपर हाँ वॉच डॉग की तरह का काम करती हैं। और ये सुनिश्चित करती हैं कि पंचायत जो है वो सही दिशा में, अपेक्षित दिशा में काम कर रहे हों। अब आते हैं हम न्याय पंचायत पर। कुछ गाँव में ग्राम सभाओं या ग्राम पंचायतों के लिए एक न्याय पंचायत, इसके गठन संबंधी राज्य अलग अलग हैं। गठन संबंधी जो नियम है वो अलग अलग राज्यों में अलग अलग हैं। सामान्यतः लेकिन क्या होता है कि संबंधित ग्राम पंचायतें न्याय पंचायत का चुनाव कर लेती हैं। कोई भी व्यक्ति एक साथ ग्राम पंचायत और न्याय पंचायत दोनों का सदस्य नहीं हो सकता, ये सुनिश्चित किया जाता है। तो ग्राम सभा ही न्याय पंचायत के सदस्यों को चुन लेती है, लेकिन ये सुनिश्चित करती है कि इसमें से कोई भी व्यक्ति दोनों ही संस्थाओं का सदस्य ना हो। ग्राम पंचायत और न्याय पंचायत दोनों का सदस्य ना हो, यह सुनिश्चित करना जरूरी है। न्याय पंचायत केवल ग्रामीण स्तर पर, जैसा मैंने शुरू में कहा, निम्न स्तर पर दीवानी और फौजदारी मुकदमे सुनती है। अब निम्न स्तर पर दीवानी मुकदमे क्या और फौजदारी क्या, आर्थिक मामले और कुछ मारपीट के झगड़े के मामले, आपराधिक मामले, छोटे आपराधिक मामले, छोटे छोटी छोटी चोरियाँ और आर्थिक हेराफेरी, इन मुद्दों को लेकर यदि वहाँ पर कुछ मामले हैं तो उनको सुनना और उस पर कार्रवाई करना। पर दोनों ही फौजदारी मामले और दीवानी मामले दोनों को वो सुन सकती है छोटे स्तर पर और निर्णय दे सकती है।
निर्णय में वो जुर्माना राशि भी मांग सकती है, लेकिन कारावास नहीं दे सकती। यदि छोटे स्तर के, की घटनाओं पर वो न्याय देती है तो उसके द्वारा दी गई सजा भी छोटे ही स्तर की हो सकती है। अन्यथा ये मामले फिर सामान्य कोर्ट में जाते हैं। मतलब उसे कारावास जेल भेजने का अधिकार नहीं है। जुर्माना लगा सकती है एक एक सीमा तक, कम कम धनराशि तक। कारावास नहीं दे सकती। छोटे छोटे पारस्परिक जो पारिवारिक विवाद हों, स्थानीय स्तर पर आ, बिना किसी व्यय या परेशानी के हल किए जा सकते हों तो न्याय पंचायत तैयार है। तो इस प्रकार न्याय पंचायत का उद्देश्य होता है छोटे अपराधों को, चाहे फौजदारी हो या दीवानी हो या पारिवारिक हो, उन्हें स्थानीय स्तर पर कम से कम खर्च पे निपटाना, ताकि लोगों को परेशानी ना हो। गाँव के दो लोगों में छोटा झगड़ा हो गया, अब वो झगड़े को ज़िले स्तर के न्यायालय में ले जाया गया है पुलिस के द्वारा। अब ये दोनों रोज वहाँ पेशी में जा रहे हैं, आ रहे हैं और स्थितियाँ सामान्य हैं। किसी कारण से एक दिन झगड़ा हो गया था। ऐसी स्थिति में न्याय पंचायत पर्याप्त है, जो उस घटना के मद्देनजर छोटी मोटी सजा दे सकती है, जुर्माना ले सकती है, माफीनामा ले सकती है, आदि आदि, और समस्या का निराकरण वहीं हो जाएगा। तो इससे खर्च भी बचेगा, व्यर्थ का समय भी बच, जाने वाला समय भी बचेगा और जिला कोर्ट में जो व्यर्थ की भीड़ आती है मामलों की, उससे भी छुटकारा मिलेगा। खर्च की बात रही तो वकील की कोई ज़रूरत नहीं। न्याय पंचायत में जो मामले जाते हैं उसमें वकील की ज़रूरत नहीं। जो संबंधित गुट हैं, संबंधित लोग हैं, वो स्वयं अपनी पैरवी करते हैं, तो वकीलों के खर्चे से बचत होती है, वकील की ज़रूरत ही नहीं होती। हाँ, इसके निर्णय के विरुद्ध सामान्यतया अपील नहीं की जा सकती, लेकिन कुछ राज्यों में मुंसिफ अथवा निम्न अदालतों में न्याय पंचायत के निर्णय के विरुद्ध अपील की जा सकती है। सामान्यतया छोटे मामलों में अपील नहीं की जा सकती, लेकिन कुछ राज्यों में है ये प्रावधान कि यदि पार्टी संतुष्ट ना हो तो वो जा सकती है। और ऊपर अदालतों को ये अधिकार है कि वे न्याय, वे पंचायत के निर्णयों के खिलाफ जजमेंट दे दें। पंचायत के निर्णयों को निरस्त करने का अधिकार उन्हें दिया गया है। तो इस प्रकार ये बात स्पष्ट है कि न्याय पंचायत का चयन, उसके सदस्यों का चयन का अधिकार ग्राम सभा को, कोई भी सदस्य दोनों सभाओं को, दोनों पंचायत का सदस्य नहीं हो सकता। इनके अधिकार सीमित हैं। छोटे स्तर के केस को लेना और उनका निपटारा करना इसका उद्देश्य है। खर्च से बचना, आर्थिक व्यय और समय की बर्बादी, वकील का खर्च, आवाजाही से बचत और अदालतों में बढ़ते मामलों का दबाव, इन सबसे बचा जा सकता है। और अंतिम बिंदु, कुछ राज्यों में इनके निर्णयों के खिलाफ, पंचायत के निर्णय के खिलाफ व्यक्ति कोर्ट में जा सकता है और न्याय मांग सकता है और कोर्ट को अधिकार है कि इनके न्यायालय के या न्याय पंचायत के निर्णयों को निरस्त भी कर सकता है। पंचायत समिति, ये दूसरे स्तर की या मध्यम स्तर की संस्था पंचायती राज के तहत। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, अब आपको स्पष्ट हो गया होगा कि पंचायत राज क्या है, कितना महत्वपूर्ण है और गाँव के स्तर पर पंचायत की कितनी अहमियत है। निम्न, सबसे निम्न स्तर की व्यवस्था को जानने के बाद अब हम आते हैं उसके ऊपर, जिसे कहते हैं पंचायत समिति या जनपद पंचायत। ग्राम पंचायत और जिला परिषद, इनके बीच में होता है पंचायत समिति। यह भी स्थानीय निकाय है, अर्थात स्थानीय लोगों के द्वारा स्थानीय लोगों के लिए। इससे विभिन्न राज्यों में अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कि ग्राम पंचायत को भी अलग नाम से मैंने बताया, ऐसे ही ग्राम सभा को भी अलग अलग नामों से। तो जनपद पंचायत या पंचायत समिति के भी अलग अलग नाम है, जैसे कुछ जगह से पंचायत समिति कहते हैं, कुछ जगह आंचलिक परिषद, कहीं क्षेत्र समिति, कहीं आंचलिक पंचायत, कुछ जगह ब्लॉक समिति, जनपद पंचायत, खंड समिति आदि आदि, ऐसे अलग अलग नाम हैं। पर यह तय है कि इन नामों में एक चीज स्थायी है, स्थिर है, और वह है कि ये बीच की संस्था है तीन स्तर में। अलग अलग राज्यों में जैसे अलग अलग तरीके से कानून बनाए गए हैं या अलग अलग कानून बनाए गए हैं पंचायती राज के विषय में, तो इस प्रकार भिन्न भिन्न पंचायत समिति के चुनाव, संगठन और कार्यों में हम अंतर देखते हैं, क्योंकि अलग अलग राज्यों में अलग अलग कानून बने हैं और उन कानूनों का ताल्लुकात पंचायती राज की इन संस्थाओं से है, चाहे वो समितियाँ हों, चाहे ग्राम सभा हो, आदि आदि, और उसके चुनाव, संगठन और कार्य, इसमें अंतर मिलेगा आपको। लेकिन फिर भी सामान्यतया कुछ चीज़ें एक रूप हैं, स्थायी हैं सब जगह। आधारभूत ढांचा सबका समान है। पंचायत समिति जो है उसमें सामान्यतया सभी जगह देखा गया है कि ग्राम पंचायतों का प्रमुख, जिसे हम प्रधान कहते हैं या सरपंच कहते हैं, वो इसके सदस्य होते हैं। अब देखिए, एक गांव में ग्राम पंचायत, पास पास यदि 25-30 गांव हैं तो उनको मिलाकर एक जनपद समिति बन जाती है, जनपद पंचायत बन जाती है। और इस पंचायत में होता कौन है? वो 25-30 गांव के जो सरपंच हैं, मुखिया हैं, प्रधान हैं, ये लोग उस 25-30 गांव के एक ब्लॉक के सदस्य बन जाते हैं, जनपद पंचायत के सदस्य बन जाते हैं या पंचायत समिति उसे कहें उसके सदस्य बन जाते हैं। तो पंचायत समिति में साधारणतया, सामान्यतया इससे संबंधित जो गांव हैं उनकी पंचायतों के प्रमुख या सरपंच सदस्य रहते हैं। ये सामान्य थ्योरी। इस चित्र को आप देखें, इससे और स्पष्ट हो जाएगा। तीन स्तर हैं। पहला स्तर जिला परिषद, जिस जिला पंचायत। अब उसका आप नीचे देखिए कैसे इसे विभाजित किया है। पंचायत समिति, दोनों तरफ पंचायत समिति और बीच में पंचायत नीचे है। और किस प्रकार पंचायत समिति, पंचायत, फिर पंचायत समिति और फिर जिला परिषद बनता है। इसका आपको यही चीज समझना। और मैंने एक बार आपको कहा था कि ये तीनों स्तर की संस्थाएं एक कड़ी से जुड़ी हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि ग्राम पंचायत किस प्रकार जनपद पंचायत से जुड़ी है, किस प्रकार पंचायत समिति से जुड़ी है या किस प्रकार जनपद परिषद से जुड़ी है। ग्राम पंचायतों के सरपंच या मुखिया या प्रधान ये जनपद समिति के सदस्य होते हैं, पंचायत समिति के सदस्य होते हैं। और एक पंचायत समिति में 25-30 गांव होते हैं, जिसे हम एक ब्लॉक भी कह सकते हैं।
इन जनपद परिषद में या पंचायत समिति में उस क्षेत्र के सांसद भी रहते हैं और विधानमंडल के सदस्य भी उसके सह सदस्य रहते हैं, जो वहाँ से चुने गए हैं, उस क्षेत्र से चुने गए हों। क्योंकि सभी एक प्रखंड में होने वाले कार्य जिला के अन्य प्रखंडों को प्रभावित करते हैं। इसके पीछे तर्क ये है कि सांसदों को और उस क्षेत्र के सांसद को और उस क्षेत्र के एमएलए को, विधानमंडल के सदस्य को जनपद में जोड़ने के पीछे, जनपद की सदस्यता के पीछे तर्क ये है कि इस क्षेत्र का कार्य दूसरे क्षेत्र को प्रभावित करता है और एक सांसद जो है वो काफी बड़े क्षेत्र का सांसद रहता है। तो एक जिले में, एक प्रखंड में होने वाला कार्य जिले के अन्य प्रखंडों को प्रभावित करता है। एक जिले के एक प्रखंड में होने वाला कार्य उसी जिले के अन्य प्रखंडों को प्रभावित करता है। इसीलिए इन सदस्यों को, चाहे वो विधानसभा के सदस्य या सांसद हों, उन्हें पंचायत समिति में लिया गया है। इसीलिए ग्राम स्तर की सरकार और अन्य स्तर की सरकारों के मध्य तालमेल होना जरूरी हो जाता है और इस तालमेल के मद्देनज़र उनकी सदस्यता है। हाँ, कई राज्य ऐसे हैं जहाँ पे कुछ सदस्य ग्राम सभाओं द्वारा चुने भी जाते हैं। ये पंचायत समिति अपना प्रमुख चुनती है, जो कि विभिन्न राज्यों में विभिन्न नामों से जाने जाते हैं। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि पंचायत समिति के सदस्य मोटा-मोटा तीन तरीके के होते हैं। एक तो ग्राम पंचायत के प्रमुख लोग, ग्राम पंचायत के प्रधान या सरपंच। दूसरा सांसद उस क्षेत्र का और उस क्षेत्र का विधायक। तीसरा कई जगह ग्राम सभा से चुने हुए और सदस्य, इनको मिलाकर पंचायत समिति बनती है। रही बात इनके नामों की, अलग-अलग जगहों में, अलग-अलग राज्यों में इनको अलग-अलग नाम दिया गया है। जैसे कि कई जगह मैंने बताया ग्राम पंचायत के मुखिया को प्रधान कहते हैं, कई जगह ग्राम पंचायत के मुखिया को सरपंच कहते हैं। ऐसे ही जनपद के मुखिया को प्रमुख कहेंगे, या चेयरमैन कहते हैं या प्रधान भी कहते हैं। जो समिति है वो एक प्रशासनिक इकाई है, इसका प्रधान प्रखंड विकास अधिकारी कहलाता है। ये प्रखंड विकास अधिकारी आप लोगों को बहुत चर्चित पद लगा होगा। अंग्रेजी में इसे बीडीओ कहते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर या प्रसार अधिकारी। तो बीडीओ जो है वो जनपद का पदेन अधिकारी होता है, जनपद का जो प्रशासनिक इकाई है उसका अध्यक्ष होता है, उसका मुखिया होता है। और शासन की ओर से शासन का प्रतिनिधित्व करते हुए वह जनपद पंचायत से तालमेल बनाए रखता। दोनों के बीच की एक कड़ी है, शासन और जनपद के बीच की कड़ी है। और जनपद में विभिन्न गाँव के प्रमुख जुड़े हुए हैं। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि विभिन्न गाँव किस प्रकार शासन से जुड़े हुए हैं। यही कड़ी बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। अब आते हैं पंचायत समिति के कार्य क्या हैं। ग्राम पंचायत की तरह पंचायत समिति के भी बहुत से काम हैं। वो अपने क्षेत्र में सुविधाएँ बढ़ाने का काम करती है, व्यवस्था करती है, प्रबंध करती है और जो विकास के कार्य हो रहे हैं कर के रूप में वित्तीय आय के जरिए या अन्य स्रोतों से जो आय हुई है उस आय के माध्यम से जो विकास कार्य हो रहे हैं इस पर नज़र रखना। इसके अलावा इसके जो कार्य हैं उसमें पहला है आग, बाढ़, सूखा, भूकंप, महामारी, प्राकृतिक आपदा, इनमें सहायता की व्यवस्था करना। सहायता करना नहीं, इनके पास फंड बहुत कम होता है, सहायता की व्यवस्था करना। दुर्दिन, बुरे दिनों में, बुरे समय में राहत की व्यवस्था करने की जिम्मेदारी बीडीओ की होती है या जनपद की पंचायत समिति की होती है। दूसरा, बड़े स्तर पर सार्वजनिक बाजार लगवाना, मेलों और प्रदर्शनियों की व्यवस्था करना बड़े स्तर पर। ग्रामीण स्तर पर तो छोटे-छोटे बाजार, हाट, मेले लगते हैं, पर बड़े स्तर पर सांस्कृतिक रुझान को बढ़ाने के लिए, सांस्कृतिक गतिविधियों को बढ़ाने के लिए, मनोरंजन के लिए, विभिन्न गांवों में समाज के विभिन्न तबकों में तालमेल बढ़ाने के लिए कई बार ऐसे बड़े स्तर पर मेलों का आयोजन होता है, बड़े स्तर पर बाजार लगते हैं और इसके अलावा प्रदर्शनियाँ लगती हैं। इन प्रदर्शनियों में ट्रैक्टरों की प्रदर्शनी, मोबाइल्स की प्रदर्शनी, गाँव में उपयोग किए जाने वाले विभिन्न सामानों की प्रदर्शनी, करने की व्यवस्था ये जनपद करती है। इसके बाद तीर्थ यात्राओं और त्योहारों का प्रबंधन। अगला, गाँव विकास, कृषि, सामाजिक वानिकी, पशुपालन, मत्स्य पालन, स्वास्थ्य और बाकी जितने जो कार्य हैं पंचायत समिति के, उसके लिए कार्यक्रमों को बनाना। ग्राम पंचायत के साथ, प्रधान के साथ और मुखिया लोगों के साथ मिलकर इन क्षेत्रों में बड़े कार्यक्रम तैयार करना, उनकी व्यवस्था करना। अगला है सरकार के द्वारा सौंपे गए समय समय पर सौंपे गए अन्य कार्य। कई बार ऐसा होता है जब सरकार किसी विशेष क्षेत्र में कुछ विशेष कार्य करवाना चाह रही है तो उसको करने की ज़िम्मेदारी जनपद की होती है। अब इसका आय का साधन क्या है? सरकार का दिया हुआ धन। सरकार इनको धन देती है, जो कि ब्लॉक विकास खंड के कार्यक्रम के तहत आता है। और इसके अलावा पंचायत समिति मकानों से, ज़मीन से, मेलों से, बाज़ार से कर लगाकर पैसा इकट्ठा करती है, जनता से चंदा लेती है और अन्य स्रोतों से जिसमें एनजीओ आदि शामिल हैं, उनसे सहायता प्राप्त करती है। तो ये इसकी आय का ज़रिया हो जाता है। निम्नतम स्तर ग्राम पंचायत, उसका हमने विस्तार से अध्ययन कर लिया। उसके बाद मध्यम स्तर पर उससे ऊपर जो है जनपद, कई गाँवों के समूह से जो बनता है ब्लॉक, जिसमें ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर बहुत महत्वपूर्ण अधिकारी है, खंड विकास अधिकारी। दूसरा, उसका भी अध्ययन हमने कर लिया, आय व्यय का ज़रिया जान लिया और उनकी शक्तियाँ और कार्य को समझ लिया। अब हम आते हैं पंचायती राज व्यवस्था के ग्रामीण के संदर्भ में तीसरी और जो सबसे ऊँची या पहली कहना चाहिए जो सीढ़ी है, जिसे कहते हैं जिला परिषद, जिला पंचायत। अब उसको हम जानें। अंग्रेज़ी में इसे कहते हैं डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, डीसी। ये जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है या जिला परिषद है, जिला पंचायत है, ये पंचायती राज व्यवस्था में शीर्ष पर है, सबसे ऊपर। ये पंचायत समिति और ग्राम पंचायतों और राज्य सरकार के बीच तालमेल का काम करती है। ग्राम पंचायत के मुखिया लोग जनपद में रहते हैं और जनपद से जिला पंचायत जाते हैं।
तो इसका गठन कैसे होता है? विभिन्न राज्यों में जिला परिषद के गठन का भी वैसा ही प्रावधान है जैसे जनपद के गठन का। अर्थात अलग अलग राज्यों में कुछ अलग अलग तरीके से चयन, गठन, आय, व्यय आदि के प्रावधान किए गए हैं तो उस मामले में जिला परिषद के गठन का भी प्रावधान अछूता नहीं है। अर्थात उसमें भी भिन्नता है अलग अलग राज्यों में। लेकिन फिर भी सामान्यतः जिला परिषद में उस ज़िले की पंचायत समितियों के सभी सदस्य, अध्यक्ष, पंचायत समिति के अध्यक्ष होते हैं जिला पंचायत के सदस्य। ग्राम पंचायत के सदस्य होते हैं ग्राम सभा जो है, ग्राम सभा चुनती है ग्राम पंचायत के सदस्य और एक अध्यक्ष। ग्राम पंचायत के अध्यक्ष पहुँचते हैं जनपद और फिर ऐसे 25-30 जनपद 25-30 ग्राम पंचायतों से एक जनपद बनता है। जनपद फिर एक अपना, उनका एक अध्यक्ष होगा। अब हर जनपद का जो मुखिया है, वो जिला पंचायत का सदस्य बन जाए। तो इस प्रकार कैसे आप ग्राम पंचायत से लेकर जिला पंचायत तक कड़ी एक है, ये समझ सकते हैं। तो अंतिम एक बार पुनः साधारणतया जिला परिषद की सदस्यता उन लोगों को दी जाती है जो जनपद के अध्यक्ष हैं या पंचायत समिति के अध्यक्ष हैं। कुछ राज्यों में जिला परिषद के सदस्यों का चुनाव भी होता है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ भी इसमें एक है, जहाँ पर जिला परिषद के सदस्यों का चुनाव होता है और उसे जिला पंचायत कहा जाता है। तो ये थोड़ा बहुत अंतर तो है, लेकिन ये सुनिश्चित किया गया है कि नीचे से ऊपर तक ये तीनों जो स्तर हैं, ये एक दूसरे से जुड़े रहें। राज्य सरकार अधिसूचना के आधार पर, जनसंख्या के आधार पर निर्वाचन क्षेत्र तैयार करती है। राज्य सरकार अधिसूचना और इस प्रकार जनसंख्या और क्षेत्रफल, इसको ध्यान में रखकर राज्य सरकारें अधिसूचना जार, जारी करती हैं, निर्वाचन क्षेत्रों का विभाजन करती हैं।
ये प्रक्रिया जो है ये उन क्षेत्रों में है, उन राज्यों में जहाँ पर चुनाव होता है जिला परिषद के लिए, जिसमें छत्तीसगढ़ भी एक है। क्योंकि हम छत्तीसगढ़ के हैं इसलिए हमें इसको ज़्यादा अच्छे से समझना होगा इस प्रक्रिया को। और तो निर्वाचन क्षेत्रों का विभाजन और सामान्यतः प्रयास ये होता है कि पचास हजार की जनसंख्या एक निर्वाचन क्षेत्र के रूप में रहे। हर निर्वाचन क्षेत्र की औसत जनसंख्या पचास हजार, एक निर्वाचन क्षेत्र से एक सदस्य, और जिला पंचायतों में कम से कम 10 और अधिक से अधिक 35 सदस्य हों। जिला पंचायतों में जिले की जनसंख्या के अनुपात में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिलाओं के लिए आरक्षण है। अब तो नियम कुछ और बदले हैं। पिछड़े वर्ग के लिए 50% या कम होने पर 25% एवं एक तिहाई आरक्षण महिलाओं के लिए हो। तो आरक्षण भी जिला स्तर पर जिला पंचायत में होता है। जिला पंचायत जो है निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचित सदस्य या पंचायत समिति के प्रमुख, जिला सहकारी बैंक, विकास बैंक का अध्यक्ष, जिले में लोकसभा एवं राज्यसभा के सदस्य, राज्य विधानसभा के सदस्य जो इस जिले से निर्वाचित हों, ये सब मिलकर जिला परिषद बनाते हैं। तो यदि हम बात करें कि जिला पंचायत छत्तीसगढ़ जैसे राज्य में किन लोगों से मिलकर बनती है, तो पहला निर्वाचित सदस्य, हर पचास हजार में औसतन एक सदस्य आता है, वो जिला पंचायत का सदस्य। दूसरा उसके प्रमुख, पंचायत समिति के प्रमुख। तीसरा जिला सहकारी बैंक और विकास बैंक के अध्यक्ष। चौथा लोकसभा और विधानसभा के सदस्य जो उस क्षेत्र से आते हों। ये लोग मिलकर जिला परिषद बनाते हैं। जिला परिषद अपना एक अध्यक्ष चुनती है इसके बाद, जो इसके कार्य को संचालित करती है, और जिला स्तरीय अधिकारी, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट ऑफिसर लेवल का आदमी इसका पदेन सचिव होता है। ये तो इस संगठनात्मक ढांचा कि जिला परिषद बनता कैसे है। इसका नाम भी लगभग कमोबेश पूरे देश में एक ही है। अधिकतर राज्यों में इसे जिला परिषद ही कहा जाता है या जिला विकास परिषद कहा जाता है। कुछ जगहों में जिला पंचायत कहते हैं और कुछ जगह उसे महकुमा परिषद भी कहते हैं, पर मोटे-मोटे तौर पर जिला परिषद इसका नाम है और इसकी सदस्यता भी कुछ इस तरह ही है जिस तरह मैंने पूर्व में आपको बताई है। अब आते हैं इसके कार्यों की ओर।
जैसा मैंने बताया, जिला परिषद एक अध्यक्ष चुनती है, जो इसके कार्यों का संचालन करती है और एक पदेन अधिकारी होता है, जो जिला स्तरीय होता है, जो सचिव का काम करता है। तो इसके कार्य क्या हैं? जिला परिषद का मुख्य कार्य समन्वयन का, समन्वयन समन्वयन अर्थात कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन किन के बीच में? जो विभिन्न पंचायत समितियों के अध्यक्ष हैं, उनके साथ मिलकर तालमेल बैठाना। सरकार और जमीनी स्तर पर पंचायती राज के बीच में कोऑर्डिनेशन का काम करना। तो पहला काम तो हो गया समन्वयक का, दूसरा हो गया पर्यवेक्षण का। पर्यवेक्षण अर्थात इंस्पेक्शन, नजर रखना कि जो दिशा दी गई है या जो दिशा अपेक्षित है उस दिशा में ये संस्थाएँ अपना कार्य कर रही हैं कि नहीं, चाहे वो वित्तीय मामले हों चाहे सामाजिक विकास के मामले हों। तो इस प्रकार जिला परिषद को हम संक्षिप्त में कह सकते हैं एक समन्वय और पर्यवेक्षण करने वाला निकाय। पंचायत के कार्यों का पर्यवेक्षण करना, अपने जिला क्षेत्रों के विकास कार्यों को समन्वित करना, राज्य से प्राप्त अनुदान का उचित वितरण करना, पंचायत समितियों के बजट का योजना के अनुरूप निरीक्षण करना, उचित निर्देश देना, पंचायतों के कार्यों की प्रगति की राज्य सरकार को सूचना देना, प्रधान प्रमुख आदि की गोष्ठियाँ करवाना, ट्रेनिंग कैंप्स करवाना, उनसे संपर्क बनाए रखना, ये काम किसके हैं? जिला परिषद के। तो समन्वय और पर्यवेक्षण इसके मुख्य कार्य क्षेत्र हैं। और समन्वय विभिन्न पंचायत समितियों के बीच और राज्य के साथ, सरकार के साथ। पर्यवेक्षण किनका? ग्राम पंचायतों के कार्यों का, आय व्यय का, जो पैसा इन्होंने वितरित किया है उसका समुचित उपयोग हो रहा है कि नहीं, इस पर नजर रखना। इसके अलावा इसका काम है ट्रेनिंग भी देना। कुछ राज्यों में जिला परिषदों को कृषि, समाज कल्याण और सामुदायिक विकास से जुड़े हुए काम भी करवाए जाते हैं। कृषि से संबंधित काम, समाज कल्याण से जुड़े हुए काम और सामुदायिक विकास, कम्युनिटी डेवलपमेंट, इससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण काम हैं वे भी जिला परिषद के माध्यम से करवाए जाते हैं। और इसके अलावा कई बार ऐसा होता है जब राज्य सरकार कुछ विशिष्ट कार्य सौंपती है किसी जिला परिषद को, तो उस कार्य का निर्वहन करने की जिम्मेदारी भी जिला परिषद की हो जाती है राज्य के बिहाफ में।
अब इसके आय के साधन क्या हैं? जैसे ग्राम पंचायत के आय के साधन का हमने अध्ययन किया, जनपद के आय के साधन का किया, जिला परिषद की भी कुछ आय होगी। तो मुख्य आय तो है राज्य सरकारों से प्राप्त धन, धनराशि, जिसका वो बाद में डिसबर्समेंट करती है, बंटवारा करती, बांटती है, विभाजन करती है। कुछ राज्यों में तो पंचायत समितियों से अंशदान भी मिलता है और कभी-कभी छोटे-मोटे कर भी लगाने का अधिकार जिला परिषद को कुछ राज्यों में दिया गया है। तो कर, पंचायत समिति से मिलने मिलने वाला अंशदान और राज्यों से आवंटित राशि, ये इनकी आय का मुख्य जरिया है। रही जिला परिषद के बजट की बात, तो ये अपना बजट सरकार को प्रस्तुत करती है। तो इस प्रकार जिला परिषद अपने पूरे जिले का एक बजट सरकार के सामने रखती है। कल्पना करिए छत्तीसगढ़ राज्य में मानो यदि 30 जिले हों तो 30 जिलों के बजट प्रस्ताव राज्य सरकार को जाते हैं जिला परिषद के माध्यम से। और इस प्रकार अब हमने पंचायती राज व्यवस्था का ग्रामीण स्तर पर समग्र रूप से अध्ययन कर लिया और अच्छी तरह समझ गए कि किस प्रकार ग्रामीण स्तर पर स्थानीय स्वशासन अपना कार्य कर रहा है। इसकी खामियां भी हम अब समझ गए होंगे, क्योंकि हम में से अधिकतर लोग ग्रामीण पृष्ठभूमि से जुड़े हुए हैं और इसलिए बखूबी अब समझते हैं कि एक ग्यारहवीं बारहवीं के विद्यार्थी के नाते कि किस क्षेत्र में कहाँ की पंचायत कैसा काम कर रही है और यदि वह कार्य अच्छा कर रही है तो उसके क्या कारण हैं और यदि नहीं कर पा रही है तो उसके पीछे क्या दांव पेच है, क्या दिक्कतें हैं, इसको भी अब हम समझ सकते हैं देखकर। तो व्यावहारिक ज्ञान को अब हम अपने इस थ्योरी से जोड़ें तो हमें निश्चित रूप से बहुत अच्छी पैठ मिल जाएगी देश की निम्न स्तर की राजनीति की, देश के निम्न स्तर की आर्थिक व्यवस्था की, आर्थिक विकास के ढांचे की। ग्रामीण स्तर के पंचायती राज को समझने के बाद अब हम आगे बढ़ेंगे नगरीय व्यवस्था की ओर, अर्थात urban development, urban local self government, नगरीय स्थानीय स्वशासन।